दिग्रस तहसील के तूप टाकली गांव की निवासी और यवतमाल शहर में नर्सिंग की पढ़ाई कर रही निकिता कैलाश राउत नामक छात्रा की कुछ दिन पहले अचानक तबीयत बिगड़ने से हुई संदेहास्पद मौत से हड़कंप मचा हुआ है। निकिता की याद में गुरुवार 17 फरवरी को शाम सात बजे कैंडल मार्च निकालकर तूप टाकली निवासियों ने यवतमाल के सरकारी छात्रावास यानी गर्ल्स हॉस्टल प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप करते हुए संबंधित के खिलाफ मामला दर्ज करने की मांग दोबारा उठाई है। मालूम हो कि 14 दिन पहले निकिता की हॉस्टल में अचानक तबीयत बिगड़ने से मौत हुई थी। इस मामले में शिकायत के बाद भी अब तक दोषियों पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। बताया जाता है कि निकिता यवतमाल में नर्सिंग महाविद्यालय में प्रथम वर्षा की छात्रा थी। निकिता सरकारी हॉस्टल में रह रही थी। उसकी तबीयत बिगड़ने से उसे सरकारी अस्पताल में दाखिल किया गया था, लेकिन उसकी तबीयत बिगड़ी और अचानक मौत हो गई। मालूम हो कि इस कैंडल मार्च में निकिता के माता-पिता तथा परिजन सहित तुपटाकली के बड़े बुजुर्ग, महिला, पुरुष, युवा आदि सभी निवासियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और निकिता की मौत के लिए जिम्मेदारों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग करते हुए इंसाफ नहीं मिलने पर तीव्र आंदोलन की भी चेतावनी दी। वैसे भी जिन कारणों से निकिता की मौत हुई है उसका खुलासा होना जरूरी है और दोषियों को सजा मिलना भी समय की मांग है। ऐसे में देखना होगा कि इस कैंडल मार्च में उठाई गई मांग पर पुलिस प्रशासन आगे क्या रुख अपनाता है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।